हेलो डियर स्टूडेंट, जैसे कि आप लोग का इंटर का फाइनल परीक्षा होने जा रहा है और आप सभी का जो है सिलेबस जो है हिस्ट्री का पूरी तरह से कंप्लीट हो गया और आप सभी का डिमांड था कि सर हिस्ट्री का जो है टेस्ट लेके आइए। तो प्यारे बच्चों, मैं आप लोगों के लिए 30 वैसे प्रश्नों का यानी कवर किए हैं, जैसे कि आपका बोर्ड एग्जाम में जिस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसी के तरह हम लोग जो है इसमें 30 क्वेश्चन को आपका यानी इंक्लूड किए हैं। और इसमें हम लोग कंडीशन ये रखे हैं कि आपको 30 में 30 का यानी आंसर देने का पूरी तरह से जो है प्रयास करना है। अगर आप 30 में 30 अगर आंसर दे देते तो प्यारे बच्चों आप समझ जाइए कि हाँ आपकी तैयारी जो है बिल्कुल फुल्ली यानी हंड्रेड परसेंट आपका हो गया है। अगर आप 30 में से अगर कम लाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आप 80 से 90 परसेंट जो है क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो डियर, तो पूरी तरह से आप लोग कोशिश करेंगे कि हम लोग 30 में 30 लेकर के आएंगे। और आप सभी से मेरी एक रिक्वेस्ट है, जितने सारे बच्चे आप लोग नए हैं चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लेंगे और साथ साथ में अपने अपने फ्रेंड्स के ग्रुप वगैरह जहां भी है हर जगह आप लोग शेयर कर देंगे। तो चलिए डियर, हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं।
फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आपके समक्ष में कहलाता है क्या कि गेटवे ऑफ इंडिया किस शैली का उदाहरण है। प्यारे बच्चों आपसे पूछा गया कि गेटवे ऑफ इंडिया जो है ये किस शैली का उदाहरण है, इनके बारे में बताना है। ठीक है, पहला आपका है नवशास्त्रीय शैली है, नव गौथिक शैली या इंडो सरासोनिक शैली या आपका इनमें से कोई नहीं। तो देखिए गेटवे ऑफ इंडिया की बात हो रही है, हम लोग जानते हैं गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ पे है, ये मुंबई में है और इसका स्थापना जो है 1911 को हुआ था, ये भी आप लोग को पता होगा। ठीक है जी, और ये जो है किस शैली का उदाहरण है, तो बिल्कुल समय समाप्त होता है, इंडो रासायनिक शैली, बिल्कुल जो भी आप लोग बता रहे हैं बिल्कुल सही है, इंडो सरासनिक शैली यानी ऑप्शन आप लोग का सी राइट आंसर हो जाएंगे। दूसरा नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, भारत का प्रथम मुगल शासक कौन था? प्यारे बच्चों आपको मुगल शासक के बारे में बताना है, तो हमें और आपको पता होना चाहिए कि 1526 में जो है मुगल वंश का नींव रखा था, किसको हरा करके, इब्राहिम लोदी को हरा करके किसने रखा था, तो बाबर ने रखा था, ये भी आप लोगों को पता होगा। और यह प्रथम मुगल शासक की बात हो रही है तो इसका आंसर आप लोग का बाबर हो जाएगा और इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल परफेक्ट है बाबर। ठीक है जी, चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे तीसरा नंबर क्वेश्चन, फतेहपुर सीकरी को किसने राजधानी बनवाया था? ठीक है, तो हम लोग कई बार क्लास में हम लोग पढ़े फतेहपुर सीकरी के बारे में, आप लोगों को कई बार बताए थे कि बुलंद सर दरवाजा जो है ये कहाँ पे है, फतेहपुर सीकरी में है, और ये जो है किसने बनाया था, अकबर ने बनाया था, और वो राजधानी जो है फतेहपुर सीकरी को ही बनाए थे, तो कौन थे वो, अकबर ही थे। ठीक है, तो इसका आंसर आप लोग का क्या हो जाएगा मेरे बच्चों, अकबर हो जाएंगे। और ये गद्दी पर कब बैठा था, पंद्रह सौ छप्पन पर बैठा था, और ये चला कब तक, सोलह सौ पांच तक था। ठीक है जी, आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर आपके स्क्रीन पे, सात द्वीपों का नगर किसे कहा जाता है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और उम्मीद है कि इसका आंसर आप लोग डेफिनेटली सही कर पाएंगे। देखिए हम लोग जानते हैं सात द्वीपों की नगरी की अगर बात हो तो बिल्कुल आप सभी बच्चों का आंसर जो है बिल्कुल परफेक्ट आएंगे। बॉम्बे जो भी बच्चे बता रहे हैं बिल्कुल आप लोग का आंसर परफेक्ट आंसर होगा जी। ठीक है, चलिए आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव आपके स्क्रीन पे, लोथल जो है किस नदी के किनारे स्थित है? तो मैंने कई बार आप लोग को लोथल के बारे में बताया था, तो लोथल जो होगा आप लोगों को पता है भोगवा नदी के किनारे है और इसका आंसर आप लोग का भोगवा जो है बिल्कुल सी राइट आंसर हो जाएंगे। ओके जी, चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे, रामानुज ने किस दार्शनिक मत का प्रतिपादन किया था, ये भी आप लोगों को बताना। देखिए रामानुज ने किस दार्शनिक मत का प्रतिपादन किया था इसके बारे में आप लोगों को बताना है। ओके जी, चलिए देखिए पहला ऑप्शन में औदित्यवाद, विशिष्टवाद का या आपका यानी शुद्धत्ववाद या अभिवाद का। तो देखिए हम लोग जानते हैं ये जो होगा आपका यानी रामानुज ने किस दार्शनिक मत का प्रतिपादन दिया था, तो यानी विशिष्टवाद का जो है इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे। ओके, चलिए आगे देखिएगा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर सेवन, कौन विदेशी यात्री पेशे से जो है चिकित्सक था? तो बताइए कौन सा विदेशी यात्री जो है पेशे से चिकित्सक थे। ठीक है, तो चलिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये बिल्कुल आप लोग का समय समाप्त हो रहा है और हम लोग जानते हैं कि ये जो है कौन थे, बर्नियर जो थे यानी पेशे से क्या थे, यानी चिकित्सक थे और इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएँगे। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर आठ देखेंगे आपके स्क्रीन पे, अल्बेरूनी किसके साथ भारत आया, बताइए। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है और उम्मीद है कि इसका आंसर आप लोगों को डेफिनेटली पता होना चाहिए। हम लोग जानते हैं कि अल्बेरूनी जो आए थे किसके साथ आए थे, ये मोहम्मद गजनी के साथ आए थे और इसका किताब का नाम क्या था अल्बेरूनी का, इसके बारे में आप लोग बताएँगे कमेंट करके, ठीक है। तो तहकीक हिंद बता रहे कुछ बच्चे, तो आप लोग बताइए अल्बेरूनी के जो पुस्तक का नाम था वो क्या था, बताएँगे आप लोग। मध्ययुगीन यात्रियों का सरताज किसे कहा जाता है प्यारे बच्चों, नाइन नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, अल्बेरूनी को मार्क पोलो, बर्नियर या इब्न बतूता। चलिए बिल्कुल समय समाप्त होता है, हम लोग जानते हैं मध्ययुगीन यात्रियों का सरताज जो है किसे कहा जाता है। बिल्कुल आप सभी बच्चों का आंसर करेक्ट आ रहा है, ठीक है। इसका आंसर आप लोग का हो जाएगा मार्क पोलो, जो भी बच्चे बताए बिल्कुल आप लोग का आंसर राइट आंसर हो जाएँगे, ठीक है जी। चलिए क्वेश्चन नंबर दस देखेंगे आपके स्क्रीन पे, निम्न में से यानी कौन सा आंदोलन जो है दांडी मार्च से शुरू हुआ था। देखिए दांडी से जो है आपको पता है ये कौन सा आंदोलन हुआ था, तो हम लोग जानते हैं उन्नीस सौ तीस में जो है दांडी से यानी शुरू हुआ था। कौन सा आंदोलन था, तो वो सविनय आगा आंदोलन था और इसका आंसर आप लोग का भी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएँगे जी, ठीक है जी। चलिए आगे देखिएगा आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, गांधी जी की हत्या कब हुई थी बताइए। देखिए हम लोग जानते हैं गांधी जी की हत्या के बारे में आप लोगों को डेफिनेटली पता होगा। तो गांधी जी की हत्या जो हुआ था कब हुआ था, तीस जनवरी को हुआ था। कब हुआ था जी, तीस जनवरी 1948 को हुआ था, ठीक है। किसके द्वारा मारा गया था, नाथूराम गॉडसे के द्वारा इसको मारा गया था, ठीक है। ये बिल्कुल इसका आंसर आपका परफेक्ट होगा। इसका जन्म दो अक्टूबर अठारह सौ उनसत्तर को पोरबंदर गुजरात में हुआ था, ठीक है जी। चलिए आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर बारह आपके स्क्रीन पे, बाल दिवस कब मनाया जाता है। तो हम लोग जानते हैं कि बाल दिवस जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू के जन्म दिवस पर मनाया जाता है और पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म दिवस जो है कब है, वो चौदह नवंबर का, और इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल चौदह नवंबर जो है बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएँगे। अंग्रेजी ने अपने अंग्रेजों ने अपना पहली फैक्ट्री जो कहाँ स्थापित की थी, तो सभी बच्चों को पता है अंग्रेजों द्वारा पहला फैक्ट्री जो स्थापित किया गया था वो सूरत में किया गया था और इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएँगे। ओके, चलिए आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपके स्क्रीन पे, प्लासी का युद्ध कब हुआ था, इनके बारे में बताना है। चलिए काफी इंपॉर्टेंट है, हम लोग जानते हैं प्लासी का युद्ध जो हुआ कब हुआ, सत्रह सौ पचास बिल्कुल नहीं, सत्रह सौ चौवन नहीं, सत्रह सौ सत्तावन, इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएँगे। यानी प्लासी का युद्ध जो है सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था और इसका आंसर आप लोग का सी राइट आंसर हो जाएँगे। अंग्रेज फैक्ट्री का अर्थ क्या होता है बताइए, अंग्रेज फैक्ट्री का क्या अर्थ है इनके बारे में बताना है। तो बिल्कुल आपको पता है गोदाम होगा, इसका अर्थ क्या होगा जी, गोदाम। जो भी बच्चे बता रहे हैं ना बिल्कुल आप लोग का आंसर परफेक्ट होगा जी, ठीक है। गोदाम जो है जितने सारे बच्चे बताएँ बिल्कुल सही है। अंग्रेज फैक्ट्री का अर्थ क्या होता है, गोदाम, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपके स्क्रीन पे, फ्रांसिस बुकानन कौन था, सैनिक था, गायक था, अभियंता, सर्वेक्षक था। तो बिल्कुल आप लोग का समय समाप्त हो रहा है और इसके बारे में आपको डेफिनेटली पता होना चाहिए। फ्रांसिस बुकानन एक सर्वेक्षक थे और इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल डी राइट आंसर हो जाएँगे, ठीक है जी। चलिए किस राजकुमार को कुप्रशासन के आधार पर जो अंग्रेजी अंग्रेजी साम्राज्य में मिलाया गया था, तो बताइए किस राज्य के कुप्रशासन के आधार पर अंग्रेजी साम्राज्य में मिलाया गया था, तो वो जो कौन, अवध, यानी अवध से जो अठारह सौ के क्रांति का नेतृत्व कर रहा था वो कौन थे, बिल्कुल बेगम हजरत महल, आप लोगों को पता ही होगा। क्वेश्चन देखेंगे अट्ठारह नंबर क्वेश्चन, सुएज नहर व्यापार के लिए कब खोला गया था बताइए। देखिए सुएज नहर जो व्यापार के लिए खोला गया था वो अठारह सौ उनसत्तर को खोला गया था और इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल भी राइट आंसर हो जाएँगे। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखेंगे, प्रेम विवाह किस श्रेणी में आता है? बताइए। प्रेम विवाह जो आता है ये किन श्रेणी के अंतर्गत आता है? तो बिल्कुल आप लोगों का समय समाप्त होता है, ये गंधर्व विवाह के अंतर्गत आएगा और आप लोगों का आंसर जो बिल्कुल सही है। ऋग्वैदिक काल में प्रमुख देवता कौन थे? बताइए। देखिए ऋग्वैदिक काल में जो प्रमुख देवता की अगर बात किया जाए तो इंद्र थे, वरुण थे, अग्नि थे या वायु थे? तो बताइए इसके बारे में आप लोग का आंसर क्या हो जाएँगे जी, जल्दी बताएँगे। ठीक है जी, तो हम लोग जानते हैं जो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऋग्वैदिक काल में प्रमुख देवता की अगर बात किया जाए तो इंद्र इसका आंसर आप लोग का राइट आंसर हो जाएँगे। ठीक है जी, चलिए आगे देखिएगा, वैदिक ग्रंथों में पुरंदर किसे कहा गया? देखिए वैदिक ग्रंथों में जो पुरंदर जो कहा जाता था वो किसको कहे? अग्नि को कहते थे, बिल्कुल नहीं, विश्वकर्मा, वायु नहीं, इंद्र को ही कहते थे और इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल प्यारे बच्चों ऑप्शन डी जो है राइट आंसर हो जाएँगे। ओके, ऋग्वैदिक काल का समय क्या था बताइए। देखिए हम लोग जानते हैं ऋग्वैदिक काल के बारे में आप लोग को डेफिनेटली पता होगा, ये 1500 से लेकर 1000 ईस्वी पूर्व होगा और इसका आंसर आप लोग का ये जो है प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएँगे। किस धार्मिक ग्रंथ को जंगल का किताब कहा गया था? तो बताइए किस धार्मिक ग्रंथ को जंगल का किताब कहा गया था? तो बिल्कुल ये आप लोग का समय समाप्त होता है, ये अरण्यक जो है इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल डी राइट आंसर हो जाएँगे। ठीक है जी, चलिए क्वेश्चन नंबर 24 देखेंगे, अंग राज्य आधुनिक बिहार के किस जिले में स्थित है? तो अंग राज्य की बात हो रही है, तो मैंने आपको कई बार अंग राज्य की बात बताया था। ठीक है, तो अंग राज्य हम लोग जानते हैं अपना बिहार में पड़ता है और ये बिहार के भागलपुर अपना जो है बिल्कुल हम लोग जानते हैं भागलपुर जिला में। ठीक है, तो अंग राज्य जो है मतलब ये भागलपुर में था। हम लोग जानते हैं पहले मगध जो मतलब कितने थे महाजनपद, सोलह महाजनपद। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखेंगे, बिंबिसार का संबंध किस राजवंश से था बताइए। क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। तो बिंबिसार का संबंध जो है किस राजवंश से था? तो ये हम लोग जानते हैं ये हर्यक वंश से था। किससे था जी? हर्यक वंश। ये बिल्कुल इसका आंसर आप लोग का डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएँगे। यानी बिंबिसार जो है किस वंश से थे? हर्यक वंश से। ठीक है, ये संबंध किससे था? यानी हर्यक वंश से था। ठीक है, तो इसका आंसर जो भी बच्चे आप लोग डी बता रहे हैं प्यारे बच्चों आप लोग का आंसर परफेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलिए आगे देखेंगे, मौर्य वंश का स्थापना के पूर्व मगध पर किस वंश की सत्ता थी? देखिए मौर्य वंश की स्थापना के पूर्व जो थे उसमें जो है नंद वंश का था। ठीक है, तो इसका आंसर आप लोग का नंद जो है, जो भी बच्चे बता रहे हैं बिल्कुल आप लोग का आंसर परफेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, जरासंध का संबंध किस वंश से था बताइएगा। जरासंध के बारे में आप लोग को बताना है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बताएँगे जरासंध का संबंध जो है किससे था? हर्यक से था, बृहद्रथ थे, नंद से था, मौर्य से। तो ये जरासंध का संबंध आप लोग को बताया बृहद्रथ से था और इसका आंसर आप लोग का समय समाप्त हो गया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी अट्ठाईस, सिंध का बाग किस स्थल को कहा जाता है? प्यारे बच्चों हम लोग जानते हैं कि सिंध का बाग जो है मोहनजोदड़ो को कहा जाता है, हड़प्पा, लोथल, कालीबंगन। तो बिल्कुल समय समाप्त होता है, सिंध का बाग जो है मोहनजोदड़ो को कहा जाता है और इसका आंसर आप लोग का ए प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएँगे। और एक चीज आपको ये भी पता होगा, यानी सिंध का बाग यानी मोहनजोदड़ो का अर्थ क्या होता है? मृतकों का टीला होता है, जिसे हम लोग सिंध का बाग भी कहते हैं। ओके, चलिए आगे देखिएगा, युगल सावधान के साक्ष्य कहाँ मिले थे बताइए। देखिए युगल सावधान के साक्ष्य जो है ये कहाँ पे मिले थे इनके बारे में आप लोग को पता होगा। हम लोग जानते हैं युगल सावधान के साक्ष्य जो है वो लोथल से मिले थे और इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल डी प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएँगे। ओके, चलिए आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी आपके स्क्रीन पे, सिंधु सभ्यता का समाज कैसा था बताइए। हम लोग जानते हैं सिंधु सभ्यता का समाज की अगर बात किया जाए तो ये कैसा सभ्यता था? मातृ प्रधान था, पितृ प्रधान था, पनी प्रधान था, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए हम लोग जानते हैं सिंधु सभ्यता का समाज की अगर बात किया जाए तो ये मात्र प्रधान, इसका आंसर आप लोग का बिल्कुल प्यारे बच्चों राइट आंसर हो जाएंगे। जितने सारे बच्चे आप लोग यानी परफेक्ट आंसर दिए हैं, जो भी बच्चे आप लोग ये बताएं। तो प्यारे बच्चों इसमें हम लोग थर्टी क्वेश्चन जो काफी इंपॉर्टेंट था आपके एग्जाम के इंटरव्यू पॉइंट से, तो हम ये जो होगा आपका यानी तीस क्वेश्चन में से आप लोग खुद से जो है कितने क्वेश्चन को सॉल्व किए हैं ये इनके बारे में आप लोग को बताना काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। चलिए तो डियर उम्मीद है कि ये आप लोग को तीस क्वेश्चन अच्छे से आप लोग यानी सॉल्व किए होंगे और साथ में अपने अपने दोस्तों के ग्रुप वगैरह में जहां भी है हर जगह आप लोग जरूर शेयर करें, क्योंकि आपके लिए मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी और उम्मीद है कि आप लोग इतना मेरे लिए जरूर कर सकते हैं। ओके, तो चलिए डियर आप लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे और बताइए पूरी क्लास को आप लोग जो है रेगुलर करते हैं और जो भी बच्चे अगर रेगुलर क्लास में जुड़ते हैं तो नहीं जुड़ पाते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेंगे ताकि आपके पास नोटिफिकेशन जो है बहुत जल्द पहुंच जाएंगे।